नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। विभागीय कामकाज की समीक्षा करेंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार 14 जुलाई से अपनी सरकार के कामकाज की समीक्षा करेंगे। हाल के दिनों में विभागीय कार्यों की समीक्षा करने में जुटे मुख्यमंत्री इस बार अलग अलग दिनों में सरकार के महत्वपूर्ण छह विभागों की वास्तविक स्थिति का आकलन करेंगे। इस दौरान केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली विभिन्न योजनाओं की स्थिति पर चर्चा होगी। पहले दिन 14 जुलाई को शिक्षा विभाग की समीक्षा होगी। Jharkhand मंत्रालय में होने वाली इस समीक्षा बैठक में शिक्षा विभाग के कार्यों से मुख्यमंत्री अवगत होंगे। विभाग की ओर से प्रभारी शिक्षा सचिव के रवि कुमार प्रेजेंटेशन देंगे। शिक्षा विभाग द्वारा संचालित मध्याह्न भोजन, साइकिल योजना, स्कूल ऑफ एक्सीलेंस और स्कूल के संसाधनों पर चर्चा होने की संभावना है। बता दें, इस दौरान मुख्यमंत्री को स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पद और इन रिक्तियों को भरने के लिए हो रहे प्रयास पर चर्चा भी होगी। चंद्रयान तीन मिशन में Ranchi के वैज्ञानिक सोहन यादव शामिल। चंद्रयान तीन मिशन में Ranchi के तोरपा क्षेत्र के तपकारा गांव निवासी वैज्ञानिक सोहन यादव भी जुड़े हैं। इसरो में कार्यरत सोहन ऑर्बिटर इंटीग्रेशन और टेस्टिंग टीम में शामिल है। बता दें, सोहन मिशन गगनयान से भी जुड़े हुए हैं। सोहन ने पंद्रह दिन पहले फोन कर अपनी मां देवकी देवी व भाभी गगन यादव से बात की थी। चंद्रयान तीन को लेकर सोहन काफ़ी उत्साहित थे। मां को फोन पर उन्होंने कहा था कि अब पंद्रह दिन बाद चंद्रयान तीन के परीक्षण के बाद बात हो पाएगी। मां देवकी देवी व भाई गगन यादव चंद्रयान तीन के सफल प्रक्षेपण व बेटे की कामयाबी की कामना लेकर मां वैष्णो देवी के मंदिर गए हैं। दोनों लॉन्चिंग के दिन शुक्रवार को ही माता के दर्शन करेंगे। बता दें, सोहन के पिता घूरा यादव ट्रक ड्राइवर है, जबकि मां गृहिणी है। वहीं सोहन तपकारा जैसे छोटे से गांव में पढ़ाई कर वैज्ञानिक बने हुए हैं। हाथियों के उपद्रव से परेशान ग्रामीण करेंगे वन विभाग कार्यालय का घेराव। चाकुलिया वन क्षेत्र में विगत तीन चार माह से जंगली हाथियों के उपद्रव से ग्रामीण परेशान हैं। हाथियों का उपद्रव थमने का नाम नहीं ले रहा है। लोगों को जान और माल का भी भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। इससे आक्रोशित ग्रामीण जन अधिकार सुरक्षा कमेटी के बैनर तले 15 जुलाई को वन विभाग कार्यालय का घेराव करेंगे। इसको लेकर गुरुवार को समिति ने वन विभाग कार्यालय में ज्ञापन भी सौंपा है। घेराव कार्यक्रम को सफल बनाने को लेकर गांव में व्यापक तैयारियां की गई। यह जानकारी समिति के अध्यक्ष भागवत टुडू ने दी है। उन्होंने कहा है कि ग्रामीण 15 जुलाई को कार्यालय के घेराव कर वन विभाग के पदाधिकारी के नाम ज्ञापन सौंपा जाएगा। इसकी जानकारी वन विभाग को ज्ञापन देकर दे दी गई। इस घेराव कार्यक्रम को लेकर हाथी प्रभावित गांवों में ग्रामीण बैठक कर रणनीति बना रहे हैं। वन विभाग कार्यालय के घेराव कार्यक्रम में विभिन्न गांवों के ग्राम प्रधान और ग्रामीण भी शामिल होंगे।
चाईबासा विशेष प्रमंडल के लेखपाल को पचास हजार घूस लेते एसीबी ने धरा। एसीबी जमशेदपुर की टीम ने शुक्रवार लगभग ग्यारह बजे ग्रामीण विकास विशेष प्रमंडल चाईबासा के कैशियर भाव तारण सिंह उर्फ बिट्टी सिंह को पचास हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। ग्रामीण विकास विशेष प्रमंडल द्वारा मनिहारी के रोलाडीह में खेल मैदान में चेंजिंग रूम और शौचालय निर्माण के लिए बारह लाख छियालीस हजार सात सौ रुपये की राशि आवंटित की गई थी। एसीबी की टीम गिरफ्तार लेखपाल बिट्टी सिंह को अपने साथ जमशेदपुर ले गई है। जमशेदपुर के मानगो में मौजूद बिट्टी सिंह के आवास पर भी एसीबी छापेमारी कर रही है। एसीबी की टीम में डीएसपी, इंस्पेक्टर सहित काफ़ी संख्या में पुलिस बल भी शामिल थे। चाईबासा में जल्द बनेगा एयरपोर्ट, उड़ान भरेंगे विमान। Jharkhand को एक और एयरपोर्ट की सौगात मिलने वाली है। कोल्हान प्रमंडल के मुख्यालय चाईबासा में एयरपोर्ट बनेगा ताकि छोटे विमान उड़ान भर सके। Jharkhand रोड कंस्ट्रक्शन विभाग चाईबासा में एयरपोर्ट बनाने का सर्वे कराएगा। इसके लिए टेंडर निकाला गया है। बता दें, इक्कीस जुलाई को चाइनीज सर्वे एजेंसी को 120 दिन में डीपीआर बनाना होगा। राज्य सरकार वहां की 50 से 60 वर्ष पुरानी हवाई पट्टी का इस्तेमाल करेगी। इसमें एयरपोर्ट बनाने की योजना, खर्च राशि का प्राकलन, रनवे, भवन, बाउंड्री वाल और डिजाइन शामिल है। मालूम हो कि चाईबासा से छः से सात किलोमीटर दूर ग्रामीण क्षेत्र में हवाई पट्टी है, जहां बिहार के समय एयरक्राफ्ट उतरते एवं उड़ान भरते थे। Jharkhand में बनिया जाति का ओबीसी बनाने में आ रही समस्या। Jharkhand में बनिया जाति का ओबीसी सर्टिफिकेट बनाने में कई समस्याएं आ रही है। कई मामलों में तो उसका ऑनलाइन आवेदन ही स्वीकार नहीं हो रहा। अगर आवेदन जमा भी हो रहा है तो सर्टिफिकेट बनने में कई अड़चनें पैदा की जा रही है। दस्तावेज के नाम या अन्य मामलों में सर्टिफिकेट के लिए दौड़ाया जा रहा है। यह स्थिति तब है जबकि अंचल कार्यालयों के कास्ट कैटेगरी बीसी टू में बनिया शामिल हैं। बनिया की कई उपजातियों का स्पष्ट उल्लेख है। आवेदक जब उपजाति के साथ आवेदन दे रहे हैं तो उन्हें कहा जा रहा है कि उनके खतियान में बनिया दर्ज है। ऐसे में उपजाति के नाम से सर्टिफिकेट नहीं दिया जा सकता। श्रावणी मेले पर आतंकी खतरा, आईबी का अलर्ट। बिहार और Jharkhand समेत देश के लगभग सभी कंपनियां राज्य के सावन के महीने में महादेव की पूजा का विशेष महत्व है। ऐसे में बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक Jharkhand के देवघर में भी स्थित है और यहां पूजा करने आने वाले कांवरियों की लंबी कतार लगी हुई है। ऐसे में अब इन कांवरियों को लेकर पुलिस टीम को एक बड़ा सूचना प्राप्त हुआ है। दरअसल Jharkhand के देवघर में चलने वाले श्रावणी मेले को लेकर आईबी का अलर्ट जारी किया गया है, जिसके बाद चप्पे चप्पे की पहरा बढ़ा दी गई है। मेले में आईबी के अलर्ट के बाद आतंकी खतरे को ध्यान में रखते हुए चौदह सेक्टर में सात अस्थायी थाने और शेरनी दस्ते को भी तैनात किया गया है।
इसके साथ ही जगह जगह पर सौ से अधिक सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए। बताया जा रहा है कि श्रावणी मेले को लेकर बिहार में भी पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को कांवड़ियों के वेश में आतंकियों के खतरे को लेकर अलर्ट मोड में रहने को कहा है। इंटेलिजेंस ब्यूरो के सूत्रों के अनुसार सावन में राज्य के कांवड़ियों पथ पर आतंकियों का खतरा होने के कारण सुरक्षा की दृष्टि से एहतियातन बरतने की हिदायत राज्य पुलिस को दे दी गई है। Jharkhand में अगले दो वर्षों में होने लगेगा 750 मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन। Jharkhand में अगले दो वर्षों में दो फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट से 750 मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन होने लगेगा। इसकी प्रक्रिया आरंभ हो गई है। गेतलसूद डैम में 150 मेगावाट के फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट के लिए निविदा भी जारी हो चुकी है। 27 जुलाई को निविदा खुलेगी। अब तक G eight, Sterling, Wilson, Bhel, L N T, Tata power solar व अल्फनार ने इस प्लांट को लगाने में रुचि दिखाई है। वहीं 27 जुलाई को इस पर अंतिम फैसला होगा। सुब्रोतो कप को शिक्षा विभाग को कराना है आयोजन, खेल विभाग ने शुरू की प्रतियोगिता। Jharkhand में सुब्रोतो मुखर्जी कप फुटबॉल प्रतियोगिता को लेकर अजीबोगरीब स्थिति बन गई है। शिक्षा विभाग का कहना है कि वह इस प्रतियोगिता का आयोजन करेगा और राष्ट्रीय स्तर पर टीम भी वहीं भेजेगा, लेकिन इधर खेल विभाग की ओर से आयोजन शुरू भी कर दिया गया है। दरअसल खेल विभाग की ओर से 10 जुलाई से प्रतियोगिता शुरू करने का निर्णय लिया गया था। इस बीच शिक्षा विभाग की ओर से पूर्व प्रस्तावित खेलो Jharkhand प्रतियोगिता के लिए सभी जिलों के डीईओ और शारीरिक शिक्षकों सहित प्राचार्यों को जिम्मेदारी दी गई। इससे स्कूल स्तर पर होने वाले सुब्रोतो मुखर्जी कप को लेकर असमंजस की स्थिति बन गई है। गढ़वा में सात साल के बच्चे को तेजाब से नहलाया। Jharkhand के गढ़वा में सात वर्षीय बच्चे की निर्ममता से हत्या कर दी गई है। वह दो दिन से लापता था। मामला गढ़वा के डंडई थाना क्षेत्र अंतर्गत बौलिया गांव का है। अवधेश शाह के सात वर्षीय बेटे संतन का शव गुरुवार शाम उसके घर के पीछे शौचालय के खोदे गए गड्ढे में मिला है। वह दो दिन से लापता था। शव को देखने से आशंका जताई जा रही है कि संतन की नृशंस तरीके से हत्या कर दी गई है। उसके शरीर को पहले तेजाब से जलाया गया, उसके बाद जीभ काटकर आंखें भी निकाल दी गई। साक्ष्य छुपाने के लिए शौचालय के लिए खोदे गए गड्ढे में शव को डाल दिया गया। Ranchi की पचपन हजार किशोरियां जुड़ेंगी समृद्धि योजना से। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत किशोरियों को लाभ देने के लिए गुरुवार को जागरूकता रथ रवाना किया गया। डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने समाहरणालय परिसर से रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। डीसी ने कहा है कि जिले के सभी प्रखंडों में यह रथ जाएगा। उन्होंने कहा है कि योजना के तहत आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ने वाली किशोरियों को लाभ प्रदान किया जाता है। वहीं अठारह से उन्नीस वर्ष की ऐसी किशोरी जो स्कूल से ड्रॉप आउट हो चुकी हैं, उनको भी चिन्हित कर आवेदन लिए जा रहे हैं। जिला में पचपन हज़ार से अधिक किशोरियों को योजना से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। योजना के तहत चालीस हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी, जिसमें कक्षा आठ में पच्चीस सौ, कक्षा नौ में पच्चीस सौ, दस में पाँच हज़ार और ग्यारहवीं में पाँच हज़ार और बारहवीं में पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे।
पीएम किसान की चौदहवीं किस्त 15 जुलाई को। पीएम किसान की चौदहवीं किस्त को लेकर काफ़ी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा है। अभी तक तेरहवीं किस्त के बाद चौदहवीं किस्त नहीं आई है। हालांकि बताया जा रहा है कि इसी महीने में चौदहवीं किस्त आ सकती है। कुछ मीडिया रिपोर्ट की माने तो किसानों के खाते में चौदहवीं किस्त 15 जुलाई 2023 को आ सकती है। हालांकि सरकार द्वारा पीएम किसान की चौदहवीं किस्त को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई। बता दें कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई एक योजना है, जिसके तहत सभी पात्र किसानों को हर साल छः हजार रुपये तीन भागों में बांटकर उनके खाते में दी जाती है। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को अपनी पात्रता को चेक करके आवेदन करना होता है, जिसके बाद पात्र पाए जाने वाले प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को लाभ प्रदान किया जाता है। अब तक किसानों को तेरहवीं किस्त भी मिल चुकी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.